हेलो गाइस आज है 22 फेब और आज मैं अपनी बाइक को लेके जा रहा हूँ सर्विसिंग करवाने इसकी फॉर्स सर्विस है और यह 500 किलोमेटर्स तक चल चुकी है इसमें कुछ-कुछ इशूस मुझे फेस हो रहे थे तो मैं जल्दी थोड़ा सर्विसिंग करवा रहा हूँ अल्मुस्त यह 500 किलोमेटर्स तक गया है 460 या 70 तक है इसको इसका जॉड़ोमेटर है भी तो इसमें जो इशूस मुझे फेस हो रहे मैं आपको बता जाता हूं एक मेंट तो गईस यह रही बाइक और कुछ खास मेजर इशूस नहीं इसके अंदर और पहली इशू तो करने से होगा या चेन टाइट करने से होगा और दूसरी प्रॉब्लम जो मुझे लगी वह एक बर क्या हुआ कि इसके अंदर फ्यूल थी तीन से चाहल लेटर फ्यूल था इसके अंदर बट फिर भी मेरी बाइक जो है वह बंद हो गई थी रस्ते में तो काफी मैंने स्टार प्रॉब्लम जो है और तो कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें और माइलेज की इसके अंदर थोड़ी सी प्रॉब्लम है क्योंकि यूटूब मेंने काफी सारी वीडियो देखें उनमें बता रहें कि शुरू में जो है आपको 35 तक मिलेगा 30 तक मिलेगा बट ऐसा कुछ नहीं है मेरे को अभी जो ये बाइक दे रही है वो 22 से 25 के बीच में अभी दे रही है और फिर्स सर्विस के बाद देखते हैं क्या देती है तो उसके लिए भी मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा दूसरी वीडियो में तो गाईस अभी चलते हैं पहले सर्विसिंग करवाते हैं बाद फिर बात करते हैं जो गाइस वो रही मेरी गाड़ी सर्विस हो रही है अभी तो नमबर नहीं आ है मेरा इन्होंने ओइल निकाल दे आया है बाइक से और जो भी इशू से मैंने इनको समझा दिया है यूझा थाओ रही है तो गैस देख सकते हैं कि जो है बिल मेरे पास आ गया है बाइक सर्विस हो चुके और वाश में गया है वाश वाशिंग में तो अभी टोटल जो बिल मेरे पास अभी आया है वह 1,042 रूपीज का है और इसके अंदर देख सकते हैं क्या क्या चीज आड़ हुआ है लिक्विट गन सेमी सिंथेटिक जो इनका ओल होता है वह 2.30 लिटर का है जिसकी कॉस्ट है 779 और बाठी इन्होंने ओल फिल्टर आड़ किया है चेंड लिउब आड़ किया है तो यह सब मिला के जी एस्ट वग चरहे लिए पारेगा